नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप चंद्र, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आगामी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड के ऐतिहासिक जानकारियों से संबंधित महत्वपूर्ण चीज़ों की। देखेंगे यहाँ से परीक्षा में किस तरह से प्रश्न पूछे जाने की संभावना रहती है। साथ ही दोस्तों, ये वीडियो रिवीजन के तौर पर बनाया गया है। इस वीडियो में ज़्यादा विस्तार से हम चर्चा नहीं करेंगे। अगर आप इन विषयों से संबंधित ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे आने वाली वीडियो सीरीज अवश्य देखें। दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आता है तो अपने दोस्तों से साझा करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबाएँ। तो दोस्तों, शुरू करेंगे अपना ये वीडियो जिसमें हम बात करेंगे उत्तराखंड के ऐतिहासिक चीज़ों से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियों की। दोस्तों, उत्तराखंड के विषय में पुरातत्व का जनक हेन उट को कहा जाता है। हेन उट के द्वारा अट्ठारह में आपके देवीधुरा नामक स्थान से, जो कि चंपावत जनपद में स्थित है, देवीधुरा नामक स्थान से महापाषाणकालीन पुरावशेषों की खोज करी थी। किसके द्वारा की गई थी? हेन उट के द्वारा। कब की गई थी? अट्ठारह सौ जो है छप्पन में की, अठारह सौ छप्पन में की गई थी हेन उट के द्वारा, ठीक है। और हेन उट को ही जो है उत्तराखंड के विषय में पुरातत्व का जनक कहा जाता है, ठीक है। महाश्म, महाश्म संस्कृति की आकृतियों की खोज 1877 में आपके रिबेट कार्नर, कार्नक के द्वारा की गई थी। रिबेट कार्नक के द्वारा की गई थी महाश्म संस्कृति की खोज 1870 में की गई थी। रिबेट कार्नक के द्वारा की गई थी महाश्म संस्कृति की खोज, आपको ध्यान देना है। उन्नीस सौ इक्यावन में हरिद्वार के बहादराबाद नामक स्थान से, जो हरिद्वार में बहादराबाद नामक स्थान है, वहाँ से ताम्र उपकरण और मृदभांड की खोज की गई थी, ठीक है। हरिद्वार के बहादराबाद नामक स्थान से ताम्र उपकरण और मृदभांड की खोज करी गई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। उन्नीस सौ बावन और तिरपन में बहादराबाद हरिद्वार में ही यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा महापाषाण जी यहाँ यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा पाषाणकालीन अवशेषों की खोज की गई थी, ठीक है। पाषाणकालीन अवशेष प्राप्त किए गए थे यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा बहादराबाद हरिद्वार से आपके उन्नीस सौ बावन और तिरपन के बीच, ठीक है। उन्नीस सौ छप्पन में शिवप्रसाद डबराल ने मराली, मलारी नामक स्थान, मलारी नामक स्थान से महापाषाणकालीन शवाधानों की खोज करी थी, ठीक है। महापाषाणकालीन शवाधान की खोज यज्ञ आपके जो शिवप्रसाद डबराल ने उन्नीस सौ जो है छप्पन में करी थी। कहाँ से? मलारी से, जो कि चमोली में है मलारी। और इसके अलावा दोस्तों आपके हेनोड ने जो है आपके अट्ठारह सौ हेनोड ने हमने बोला था कि अठारह सौ छप्पन में, अठारह, अठारह सौ छप्पन में हेनोड ने कब? अठारह सौ छप्पन में जो है कहाँ से? देवीधुरा नामक स्थान से महापाषाणकालीन जो है शवाधान की खोज करी थी, ठीक है। ये चीज़ आपको याद हो, होनी चाहिए। कुमाऊं विश्वविद्यालय के द्वारा नैनी, नै, जो रानीखेत है, रानीखेत के पास जो है धन, धनखल गांव में, रानीखेत के पास धनखल गांव में उन्नीस सौ अट्ठानबे में, उन्नीस सौ अट्ठानबे में एम पी जोशी साथ ही जो है डी एस नेगी के नेतृत्व में उत्खनन किया था कुमाऊं विश्वविद्यालय ने, ठीक है। रानीखेत के बाद धनखल गांव में उन्नीस सौ अट्ठानबे में एम पी जोशी साथ ही जो है डी एस नेगी के नेतृत्व में उत्खनन किया था। बात करते हैं चमोली।
टिहरी, उत्तरकाशी जनपदों से संबंधित जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं आपके प्राचीन उत्तराखंड के इतिहास से संबंधित। चित्रित धूसर मृदभांडों के साक्ष्य जो है गढ़वाल से मिले हैं। चित्रित धूसर मृदभांडों के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? गढ़वाल से मिले हैं, ये आपको ध्यान देना है। इसके अलावा किमनी गांव जो कि चमोली में है, किमनी गांव चमोली, चमोली के पास जो है थराली नामक स्थान से, थराली नामक स्थान पर यह स्थित है किमनी गांव, ठीक है। यहाँ पर से जो है सफ़ेद रंग के चित्रित हथियार और पशुओं के शैल चित्र मिले हैं, ठीक है। सफ़ेद रंग के चित्रित हथियार और सफ़ेद रंग के शैल चित्र कहाँ से मिले हैं? आपके जो है किमनी गांव से मिले हैं, चमोली, ठीक है, आपको ध्यान देना है। इसके अलावा जो है हुडली नामक स्थान, हुडली नामक स्थान पर जो कि उत्तरकाशी जनपद में है हुडली, और यहाँ से जो है आपके नीले रंग के शैल, जो नीले रंग के जो है शैल चित्र प्राप्त हुए हैं, ठीक है। शैल चित्रों में जो है नीले रंग का प्रयोग किया गया है, कहाँ पर? हुडली, हुडली उत्तरकाशी में, और जो है कि किमनी गांव पर सफ़ेद रंग के शैल चित्र प्राप्त हुए हैं, ठीक है, जिनमें पशुओं और हथियारों के चित्र अंक बनाए गए हैं, ठीक है। हुडली जो नामक स्थान है उत्तरकाशी में, वो यमुना नदी घाटी के क्षेत्र में स्थित है, यमुना नदी घाटी के क्षेत्र में हुडली। साथ ही जो है किमनी गांव पिंडर नदी घाटी के क्षेत्र में स्थित है, ठीक है। किमनी जो किमनी गांव है वह पिंडर नदी घाटी और हुडली नामक यमुना नदी घाटी पर है, ठीक है, आपको ध्यान देना है। हेमवती नंदन बहुगुणा विश्वविद्यालय, जिसे गढ़वाल विश्वविद्यालय कहा जाता है, पुरातत्व विभाग, पुरातत्व विभाग को श्रीनगर के जो है थापली, श्रीनगर के जो है थापली और उत्तरकाशी, उत्तरकाशी ज़िले में जो उत्तरकाशी ज़िले से इन्हें चित्रित धूसर, आपके चित्रित धूसर मृदभांड प्राप्त हुए हैं, ठीक है। चित्रित धूसर मृदभांड कहाँ से प्राप्त हुए हैं इन्हें? को हेमवती नंदन बहुगुणा विश्वविद्यालय को श्रीनगर के पास जो है थापली पर और साथ ही उत्तरकाशी से प्राप्त हुए हैं चित्रित धूसर मृदभांड, ठीक है। और चित्रित धूसर मृदभांड के साक्ष्य गढ़वाल, गढ़वाल से प्राप्त हुए हैं, हम पहले आपको यहाँ पर बता चुके हैं, ठीक है। किसको प्राप्त हुए हैं? हेमवती नंदन बहुगुणा विश्वविद्यालय का जो पुरातत्व विभाग है उसको, ठीक है। मलारी गाँव से मैं जो समाधान की खोज करी गई है शिव प्रसाद डबराल के द्वारा आपके जो उन्नीस सौ छप्पन में, आपको ध्यान देना है, ये बता चुके हैं एक बार फिर से वही रिपीटेड आ रहा है, ठीक है। इसके अलावा दो हज़ार दो, दो हज़ार एक में, दो हज़ार दो नहीं, दो हज़ार एक और उन्नीस सौ तिरासी में गढ़वाल विश्वविद्यालय के द्वारा जो है मलारी गांव पर सर्वेक्षण किया गया था, ठीक है। मलारी गांव पर सर्वेक्षण गढ़वाल विश्वविद्यालय द्वारा कब कब किया गया? उन्नीस सौ तिरासी साथ ही दो हज़ार एक में, ठीक है। बात करते हैं अल्मोड़ा, नैनीताल और बागेश्वर जनपदों से जो महत्वपूर्ण स्थल मिले हैं उनकी अगर बात करें तो पेटशाल, पेटशाल की खोज जो है आपके उन्नीस सौ जो है नवासी में की गई है, उन्नीस सौ नवासी में, नाइनटीन एटी नाइन में की गई है, नवासी में पेटशाल की खोज। और वहीं पर जो है फटकानौली में, फटकानौली की खोज कब की गई थी? फटकानौली की खोज उन्नीस सौ पिचासी में की गई है, फटकानौली की खोज उन्नीस सौ पिचासी में की गई है, ठीक है। फटकानौली की खोज उन्नीस सौ पिचासी में की गई है। और यशोधर मठपाल जी के द्वारा अल्मोड़ा के रामगंगा नदी घाटी क्षेत्र में पुरा पाषाणकालीन उपकरणों की खोज करी गई है। अल्मोड़ा में जो है पुरा पाषाणकालीन उपकरणों की खोज किसके द्वारा की गई है? यशोधर मठपाल जी के द्वारा अल्मोड़ा के रामगंगा घाटी क्षेत्र से, ठीक है। इसके अलावा उत्तराखंड से जो है लौह उपकरणों से लौह उपकरणों के सर्वाधिक जो प्राचीन उपकरण प्राप्त हुए हैं वो क्या है? लौह फलक हैं, ठीक है, लौह फलक हैं। प्राचीन जो लौह संस्कृति रही थी उसमें जो है उत्तराखंड में लौह फलक सबसे ज़्यादा प्राप्त किए गए हैं उत्तराखंड के इतिहास से, ठीक है। द्वाराहाट के जो है चंद्रेश्वर, द्वाराहाट के चंद्रेश्वर मंदिर में जो है महाश्म संस्कृति के, महाश्म संस्कृति की क्या आकृतियाँ मिली हैं? हमने इससे पहले बोला था महाश्म संस्कृति आपको कब कब मिली थी? महात्मा संस्कृति की खोज आपकी 1877 में की गई थी, 1877 में की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? तो रिबेट, रिबेट कार्नक के द्वारा की गई थी, रिबेट कार्नक के द्वारा करी गई थी महात्मा संस्कृति की खोज 1877 में, ठीक है। तो ये रिबेट, यहीं से जो है महात्मा संस्कृति की खोज जो आकृतियाँ प्राप्त हुई हैं कहाँ से मिली हैं? द्वाराहाट के जो है चंद्रेश्वर मंदिर से, ठीक है। रामगंगा घाटी के जो है नौला ग्राम नामक स्थान से कपमार्क खोज यशोधर मठपाल जी के द्वारा की गई है। रामगंगा घाटी के क्षेत्र से नौला ग्राम नामक स्थान से कपमार्क खोज यशोधर मठपाल जी के द्वारा की गई है, ठीक है। इसके अलावा अल्मोड़ा के फलसीमा से योग, साथ ही जो है नृत्य मुद्रा, मुद्रा की जो है मानव चित्त, मानव चित्त वाली जो है मानव क्या मिली हैं आपको? मानव आकृतियाँ मिली हैं, यहाँ पर मानव आकृतियाँ मिली हैं जिसमें योग और नृत्य मुद्रा की जो है मानव चित्त आकृतियाँ हैं मानव की, ठीक है। ये मिली हैं अल्मोड़ा के फलसीमा नामक स्थान से, ठीक है। इसके अलावा फटकानौली और पेटसाल की खोज यशोधर मठपाल जी के द्वारा की गई है और जो पेटसाल जिला है, जो पेटसाल गुफा है वो अल्मोड़ा जनपद में है और फटकानौली भी अल्मोड़ा जनपद में है। साथ ही यहाँ से जो कत्थई रंग की जो है मानव आकृतियाँ प्राप्त हुई हैं। कत्थई रंग की मानव आकृतियाँ कहाँ से प्राप्त हुई हैं? आपके जो है कि ये पेटसाल से मिली हैं, ठीक है। पेटसाल से जो है मिली हैं, पेटसाल से कत्थई रंग की मानव आकृतियाँ प्राप्त हुई हैं, आपको ध्यान देना है। इसके अलावा काली माटी और जो है मल्ला पैनौली से, काली माटी और मन्ना पैनौली में जो है प्रागैतिहासिक कालीन काल के जो है शैल चित्र प्राप्त हुए हैं, ये अल्मोड़ा जनपद में है। काला जो कि काला माटी और मल्ला पैनाली, ठीक है, मल्ला पैनाली और काला माटी नामक स्थान कहाँ पर है? अल्मोड़ा जनपद में है। और यहाँ से क्या प्राप्त हुआ है? प्रागैतिहासिक काल के शैल चित्र प्राप्त हुए हैं, ये आपको ध्यान देना है। इसके अलावा बात करें मेहरू उड्डियार नामक स्थान रामगंगा घाटी नामक रामगंगा घाटी क्षेत्र में स्थित है मेहरू उड्डियार, ठीक है। मेहरू उड्डियार नामक स्थल कहाँ पर है? पुरात जो प्राचीन स्थल है कहाँ पर है? वो रामगंगा घाटी नाम, रामगंगा घाटी के क्षेत्र में स्थित है, ठीक है। इसके अलावा मंगोली शैलचित्र नैनीताल जनपद से प्राप्त हुए हैं। मंगोली जो शैलचित्र हैं कहाँ से प्राप्त हुए हैं? नैनीताल जनपद से प्राप्त हुए हैं मंगोली शैलचित्र। फटका नौली से जो है तीन शिलाश्रय प्राप्त हुए हैं, ठीक है। फटका नौली से कितने शिलाश्रय प्राप्त हुए हैं? तीन शिलाश्रय प्राप्त हुए हैं फटका नौली से। और मंगोली शिलाश्रय कहाँ पर है? नैनीताल जनपद में है। मेहरू उड्डियार नामक स्थान कहाँ पर है? रामगंगा रामगंगा घाटी के क्षेत्र में स्थित है, ठीक है, आपको ध्यान देना है। नैनीताल से ही जो है उन्नीस सौ निन्यानवे में पांच जो है क्या मिले हैं? ताम्र मानव मानव आकृतियां मिली हैं। पांच ताम्र मानव आकृतियां कहाँ से प्राप्त हुई हैं? नैनीताल से प्राप्त हुई हैं। कब प्राप्त हुई हैं? उन्नीस सौ निन्यानवे में प्राप्त हुई हैं। चौदह नर्तकों का जो है सुंदर चित्रण जो है कसार देवी मंदिर जो है अल्मोड़ा के जो है शैल जो है शिला शैल चित्र में किया गया, ठीक है। कसार देवी मंदिर के शैल चित्र में किया गया है चौदह नर्तकों का सुंदर चित्रण, ठीक है। चौदह नर्तकों का सुंदर चित्रण कहाँ से प्राप्त हुआ है? कसार देवी मंदिर अल्मोड़ा शैल चित्र से प्राप्त हुआ है, ठीक है।
पाँच ताम्र मानव आकृतियाँ जो है नैनीताल से प्राप्त हुई हैं, उन्नीस सौ निन्यानवे में बता चुके हैं हम। पश्चिमी रामगंगा घाटी से जो है तिहत्तर कपमार्क प्राप्त हुए हैं, जो कि आपके यशोधर मठपाल जी के द्वारा यहाँ पर से ये प्राप्त किए थे कप कपमार्क, ठीक है, नौला ग्राम नामक स्थान से पश्चिमी रामगंगा घाटी के क्षेत्र से, ठीक है, आपको ध्यान देना है। ये तिहत्तर कपमार्क प्राप्त हुए हैं यशोधर मठपाल जी के द्वारा प्राप्त किए गए हैं, ठीक है। इसके अलावा द्वाराहाट के चंद्रेश्वर मंदिर से, चंद्रेश्वर मंदिर से जो है आपके 204 कपमार्क प्राप्त हुए हैं। 204 कपमार्क कहाँ से प्राप्त हुए हैं? द्वाराहाट जो है चंद्रेश्वर मंदिर से, ठीक है, द्वाराहाट चंद्रेश्वर मंदिर से आपको ध्यान देना है। इसके अलावा बात करते हैं उन्नीस सौ बावन और तिरपन में यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा जो है आपके हरिद्वार के बहादराबाद क्षेत्र का जो उत्खनन किया गया था। हमने आपको बताया था यहाँ से इन्हें जो है पाषाणकालीन संस्कृति के क्या मिले थे, अवशेष में स्रोत मिले थे, ठीक है, वहाँ से चीज़ें मिली थी, पाषाणकालीन संस्कृति से संबंधित चीज़ें मिली थी यशोधर ये इनको आपके यज्ञदत्त शर्मा को, ठीक है, हरिद्वार के बहादराबाद से। लाखों गुफा की अगर बात करें, लाखों गुफा जो है इसकी खोज आपके उन्नीस सौ जो है अड़सठ में की गई थी, एम पी जोशी जी के द्वारा की गई थी। एम पी जोशी के द्वारा लाखों गुफा की खोज उन्नीस सौ अड़सठ में की गई है। और यह जो है अल्मोड़ा के बाड़े छीना, बाड़े छीना के पास जो है, बाड़े छीना के पास आपके दलबैंड नामक स्थान है, वहीं पर सुयाल नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। लाखों गुफा किस नदी के तट पर स्थित है? लाखों गुफा आपके सुयाल नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। और इससे पहले हमने आपको बताया था जो कि आपके किमनी गांव, मलारी गांव और ये किस नामक स्थान, कौन सी नदियों पर स्थित है, आपको ध्यान देना है आपकी पिंडर नदी और साथ ही जो है आपके आप यहाँ पर देख सकते हैं पिंडर नदी और यमुना नदी, ठीक है, पिंडर नदी और यमुना नदी, किमनी पिंडर और हुडली यमुना नदी, ठीक है। उत्तरकाशी में यमुना बहती है तो उत्तरकाशी में हुडली है, और चमोली में जो है पिंडर बहती है तो किमनी जो है चमोली में पिंडर नदी की घाटी के क्षेत्र में है, ठीक है, आपको ध्यान देना है। और जो लाखों गुड्डियार, लाखों गुफा है, लाखों उड्डियार, ये आपके सुयाल नदी के तट पर स्थित है, ठीक है, ध्यान देना है, दलबैंड अल्मोड़ा के बड़छीना के पास, ठीक है। लाखों गुफा से जो है पशुओं के साथ मानव के, मानवों के जो है रंगीन चित्र प्राप्त हुए हैं लाखों गुफा से। और लाखों गुफा में जो है एक नागफनी के आकार का जो है एक भव्य शिलाश्रय प्राप्त हुआ है, ठीक है। नागफनी के आकार का एक भव्य शिलाश्रय कहाँ से प्राप्त हुआ है? नागफनी के आकार का ये आपका हुआ है लाखों गुफा जो है अल्मोड़ा से, ठीक है, अल्मोड़ा से। और लाखों उड्डियार या लाखों गुफा के विषय में यहाँ पर एक सामूहिक नृत्य पर आधारित है, ठीक है, सामूहिक नृत्य पर आधारित है। पूछा जाए लाखों गुफा या लाखों उड्डियार का विषय किस पर आधारित है? सामूहिक नृत्य पर आधारित है। यहाँ पर सामूहिक नृत्य करते हुए लोगों का चित्र किया गया है, ठीक है। मानव के जो रंगीन चित्र प्राप्त हुए थे उनमें जो है कि सामूहिक नृत्य करते हुए पाए गए हैं, ठीक है। साथ में जो है पशुओं के चित्र भी पाए गए हैं और नागफनी के आकार का ये शिलाश्रय है लाखों गुफा, ठीक है। गोरखिया गुफा की बात करें चमोली में है, ये जो है डुंगरी गाँव पर है, डुंगरी गाँव अलकनंदा नदी के तट पर है, ठीक है। गोरखिया अलकनंदा नदी के तट पर है। साथ ही जो है कि आपका जो लाखों गुफा है वो आपके सुयाल नदी के तट पर है। साथ ही बात करें जो किमनी का, जो किमनी, जो आपका जो है कि किमनी गांव था वो पिंडर नदी के तट पर है। हुडली जो है आपके यमुना नदी के तट पर, ठीक है, आपको ध्यान देना है। यहाँ से जो आपका ये जो आपकी ग्वारखिया गुफा है, यहाँ पर मानव, भेड़ और बारहसिंगा के जो है इकचालीस यहाँ पर रंगीन चित्र प्राप्त हुए हैं, ठीक है। मानव भेड़ मानव भेड़ और बारहसिंगा से संबंधित इकचालीस चित्र किस जगह से प्राप्त हुए हैं? गोरखिया गुफा से प्राप्त हुए हैं, चमोली से। और पुरातत्वविदों में इस गोरखिया गुफा को लाने का श्रेय राकेश भट्ट को जाता है, ठीक है, आपको ध्यान देना है। मलारी गांव की अगर बात करें तो जो मलारी गांव है वो उसकी खोज जो है आपके गढ़वाल विश्वविद्यालय हेमवती नंदन बहुगुणा विश्वविद्यालय के द्वारा की गई थी 2001-2002 में, ठीक है। मलारी गांव जो है चमोली चमोली का जो है ये अंतिम गांव जो है तिब्बत की सीमा पर स्थित है, अंतिम गांव है, ठीक है। मलारी गांव आपको ध्यान देना, मलारी जो है अंतिम रूप से गांव है चमोली जनपद में, तिब्बत सीमा पर स्थित है, ठीक है, आपको ध्यान देना। और यहाँ से पाँच दशमलव दो किलो का एक सोने का मुखौटा, मुख आवरण, ठीक है, मुखौटा, साथ ही जो है नरकंकाल और मिट्टी के बर्तन मिले हैं, ठीक है, मिट्टी के बर्तन मिले हैं। पाँच दशमलव दो किलो का सोने का मुखौटा मिला है और एक नरकंकाल मिला है, कहाँ से? मलारी गांव चमोली से, ठीक है, आपको ध्यान देना है। और इसके अलावा जो मलारी गांव से जो प्राप्त बर्तन है वह पाकिस्तान की स्वात घाटी से जो है जो प्राप्त बर्तन हुए हैं उनसे मिलते हैं, ठीक है, उनके समान इनकी रचना की गई है, उन्हीं के समान जो है मिलती जुलती रचना है मलारी गाँव से प्राप्त बर्तनों की, ठीक है, पाकिस्तान के स्वात घाटी के से मिलते जुलते जो है बर्तनों से है, स्वात घाटी से मिल जो प्राप्त बर्तन हुए हैं उनसे मिलती है, ठीक है, मलारी गांव के बर्तनों की। शिव प्रसाद डबराल के द्वारा यहाँ पर उन्नीस सौ छप्पन में समाधान की खोज की गई थी, ठीक है, और यहीं से जो है मलारी से ही काले और धूसर चित्रित मृदभांड मिले हैं, ठीक है, काले और धूसर चित्रित मृदभांड कहाँ से मिले हैं? मलारी गांव से मिले हैं। काले और धूसर चित्रित मृदभांड मिले हैं कल आपके मलारी से। और किमनी से कैसे मिले हैं? किमनी से आपके जो चित्रित धूसर मिले हैं, ठीक है, चित्रित धूसर कहाँ से मिले हैं? किमनी, ये किमनी गांव से मिले हैं, ठीक है, जो कि किस नदी के तट पर है? पिंडर नदी के क्षेत्र, पिंडर नदी घाटी में स्थित है, ठीक है, किमनी गांव। और मलारी से काले और धूसर चित्रित मृदभांड यहाँ से प्राप्त हुए हैं, ठीक है। लवेथाप गुफा की बात करें, लवेथाप गुफा जो है ये आपके अल्मोड़ा जनपद में है और ये यहाँ पर जो शैल जो शिला चित्र यहाँ से प्राप्त हुए हैं उसमें मानव का शिकार, मानव द्वारा जो शिकार करते हुए साथ ही जो है हाथ में हाथ डालकर नृत्य करते हुए दिखाया गया है। और ये यहाँ पर जो है लाल रंग के जो है तीन शिला शिलाश्रय भी मिले हैं, ठीक है, तीन शिलाश्रय जो है लाल रंग के कहाँ पर मिले हैं? आपके आपके लवेथाप में मिले हैं, ठीक है, आपको ध्यान देना, लवेथाप से जो है तीन शिलाशय प्राप्त हुए हैं जो कि लाल रंग से, लाल रंग के हैं, आपको ध्यान देना है। और उत्तराखंड का जो पहला प्रजाति समूह है वह कोल है, ठीक है, कोल को माना जाता है पहला जनजातीय समूह, ठीक है, प्रजातीय समूह माना जाता है कोल को, आपको ध्यान देना है। तो दोस्तों इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, हमने कोशिश करी जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो आपके सामने रखने की। इसके अलावा दोस्तों एक यहाँ पर चीज़ और है, बनकोट पिथौरागढ़ से यहाँ पर जो है बनकोट पिथौरागढ़ से आपके आठ जो है ताम्र मानव आकृतियाँ मिली हैं। बनकोट पिथौरागढ़ से भी आठ ताम्र मानव आकृतियाँ मिली हैं, ठीक है। और पांच ताम्र मानव आकृतियाँ उन्नीस सौ निन्यानवे में कहाँ से मिली हैं? ये आपके जो है नैनीताल से, नैनीताल से मिली हैं, ठीक है। आपको ध्यान देना है उन्नीस सौ निन्यानवे में कहाँ से मिली हैं? आपके नैनीताल से मिली हैं। कितनी? पाँच मिली हैं तान, ताम्र मानव आकृतियाँ। और यहाँ पर जो है आपकी मिली हैं आठ मानव आकृतियाँ मिली हैं, कहाँ से? बड़कोट पिथौरागढ़ से, ठीक है। आपको ध्यान देना है। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यहाँ से किसी भी तरह का अगर प्रश्न परीक्षा के दौरान पूछा जाता है तो आप पूरी तरह से, हम उम्मीद है कि आप उस प्रश्न का उत्तर देने में सक्षम होंगे। तो दोस्तों इसी क्रम में मिलेंगे अपने अगले वीडियो के अंक में। तब तक के लिए नमस्कार। हंसते रहिए, स्वस्थ रहिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए। मिलेंगे दोस्तों अपने अगले वीडियो में।